नमस्कार, मैं हूं राजमोहन तिवारी और आप देख रहे हैं Live Bihar. कहते हैं संघर्ष से ही मुकाम हासिल होता है और आज हम आपको एक महिला की कहानी बताने जा रहे हैं जिसने जिस थाने के सामने कभी आइसक्रीम और नींबू पानी बेचा था, आज उस थाने की Daroga बनी है। नाम है Ani Shiva. जब छः माह का इनका बच्चा था तो पति ने साथ छोड़ दिया। रहने को छत नहीं और खाने को रोटी नहीं, लेकिन इसके बावजूद उन्होंने हिम्मत नहीं हारी, लड़ाई जारी रखी और आज Daroga बनी है। कहानी keral की है। keral के जिस शहर में कभी पर्यटकों को नींबू पानी और आइसक्रीम बेचकर अपना पेट पाला, आज वहीं के पुलिस स्टेशन में एक महिला Ani Shiva ने सब इंस्पेक्टर की पोस्ट पर ज्वाइन किया। ये कहानी 31 साल की Ani Shiva की है। एनी जब 18 साल की थी तो पति ने साथ छोड़ दिया। गोद में दूध मुहे मासूम को लिए दर दर की ठोकरें खाने वाली एनी के सिर पर ना छत थी और ना ही पेट पालने के लिए कोई कमाई का साधन। मुश्किल हालात में परिवार ने भी आसरा देने से इनकार कर दिया। ऐसे मुश्किल वक्त में एनी ने हार नहीं मानी। उनके मन में कुछ और ही चल रहा था। एनी की रहने की चिंता दादी ने दूर कर दी। पेट पालने के लिए उन्होंने वर्कला में पर्यटकों को नींबू पानी और आइसक्रीम बेचनी शुरू की। कुछ दिन उन्होंने यहाँ हस्तशिल्प से जुड़े सामान भी बेचे। उन्होंने अपने संघर्षों के बीच अपने सपने को जीना नहीं छोड़ा और आज वे 31 साल की उम्र में वर्कला पुलिस स्टेशन की सब इंस्पेक्टर बन गई हैं। अपनी कामयाबी के बारे में बात करते हुए एनी कहती हैं कि उन्हें कुछ दिन पहले ही पता चला था कि उनकी पोस्टिंग वर्कला थाने में हुई है। ये एक ऐसी जगह है जहां वे अपने बच्चे शिवा सूर्या के साथ उन्होंने आंसू बहाए थे। उस दौरान उनका साथ देने वाला कोई नहीं था। वर्कला शिवगिरी आश्रम के स्टॉलों पर उन्होंने नींबू पानी, आइसक्रीम से लेकर हस्तशिल्प के सामान बेचे, लेकिन सब कुछ फ्लॉप हो गया। तब एक इंसान ने उन्हें पुलिस सेवा की तैयारी करने की सलाह दी और साथ ही उन्होंने इसके लिए उनका सहयोग भी किया। अपने ग्रेजुएशन के पहले साल में ही एनी ने परिवार के खिलाफ जाकर अपने पसंद के लड़के से शादी कर ली थी। उन्होंने अपने पढ़ाई से कभी समझौता नहीं किया। उन्होंने पहले ग्रेजुएशन पूरा किया और बाद में डिस्टेंस लर्निंग से पोस्ट ग्रेजुएशन किया। सिंगल मदर होने के साथ ही एनी ने किसी तरह की परेशानी से बचने के लिए बायकॉट बाल रख लिए थे। वे नहीं चाहती थी कि उनकी ओर लोगों का ध्यान जाए। एनी के रिश्तेदारों ने उन्हें पुलिस अफसर की जॉब के लिए अप्लाई करने को प्रेरित किया। उन्होंने कुछ पैसे भी उधार दिए। 2016 में जब एनी पुलिस अफसर बनी, हालांकि तीन साल बाद उन्होंने सब इंस्पेक्टर की परीक्षा पास की। डेढ़ साल की ट्रेनिंग के बाद शनिवार को उन्होंने प्रोबेशनरी पुलिस सब इंस्पेक्टर का पद संभाला। एनी ने बताया कि वो हमेशा से भारतीय पुलिस सेवा की अधिकारी बनना चाहती थी। उनके पिता भी यही चाहते थे, लेकिन हालात ने कभी साथ नहीं दिया। एनी सोशल मीडिया पर लोगों से मिल रहे समर्थन और प्यार से गर्व महसूस कर रही हैं और भावुक भी हैं। Ani Shiva ने कहा कि लोगों को एक दूसरे की मदद करनी चाहिए। उन्होंने कहा कि तमाम बाधाओं से लड़ते हुए मैं यहाँ तक पहुँचने में सफल रही हूँ। अगर अन्य महिलाओं को अपने जीवन में आगे बढ़ने के लिए मुझसे प्रेरणा मिलती है तो मैं खुश हूँ। keral पुलिस ने भी उन्हें अपनी सफलता के लिए बधाई देते हुए ट्वीट किया। उन्होंने लिखा, वो इच्छा शक्ति और आत्मविश्वास का एक सच्चा मॉडल है। एक 18 वर्षीय लड़की जो अपने छः माह के बच्चे के साथ पति और परिवार की ओर से सड़कों पर छोड़ दी गई, अब 31 साल की उम्र में वर्करा पुलिस स्टेशन में सब इंस्पेक्टर बन गई है। तो ये कहानी एक ऐसी महिला की जिसका साथ देने के लिए उसके साथ कोई नहीं था, न रहने को छत था, न खाने को रोटी, गोद में छः माह का दूध मुहा बच्चा था। पति ने साथ छोड़ दिया और वो भी उस पति ने जिसके लिए उन्होंने अपने परिवार को छोड़ा था, लेकिन हिम्मत नहीं हारी, लड़ाई जारी रखी और आज उसी पुलिस स्टेशन में वो सब इंस्पेक्टर यानी Daroga बनी है, जहां पर कभी नींबू पानी और आइसक्रीम उन्होंने बेचा था। अब बने रहिए Live Bihar के साथ। तमाम जो अपडेट है वो हम आप तक पहुंचाते रहते हैं, लेकिन साथ ही हम आपको कुछ इंस्पिरेशनल स्टोरी भी देते हैं ताकि आप भी मजबूती के साथ अपने लक्ष्य की ओर आगे बढ़ते रहें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
Live Bihar यूट्यूब पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक जरूर करें।